26 माई को साल 2020 का पहला और आखरी बलड मून नजर आने वाला है सामने तोर पे इसे पूंचंद ग्रेन कहा जाता है अंग्रेजी में इसे टोटल लूनर एक्सलिप्स के नाम से भी जाना जाता है आपको बता देगी इससे पहले जनुरी 2019 में बलड मून देखा गया था 26 माई 2021 के बाद 16 माई 2022 को अगला पूंचंद ग्रेन देखने को मिलेगा इस बार का बलड मून बेहत खास है क्योंकि ये ऐसी डेट पर आने वाला है क्या है ये बलड मून ये पूंचंद ग्रेन की घटना जब चंद्रमा लाल पड़ जाता है 26 माई को किस समय और कहां देखा जा सकेगा ये पूंचंद ग्रेन जानेंगे इस वीडियो में 26 माई को परत्वी चंद्रमा के बेहत करीब होगी लगवक 356,000 किलो मीटर जो परत्वी चंद्रमा के बीच की सबसे कम दूरी होगी जिससे परत्वी चंद्रमा के बीच गुर्टवा करसन बल अत्तदिक बढ़ जाता है बलड मून उस इस्तिती को कहा जाता है जब चांद पूरी तरह से लाल हो जाता है ऐसा तब होता जब पर्थवी सूरज वे चांद के बीच आकर सूरज की रोशनी को सीधे चांद तक पहुचने से रोकती है ऐसे में पर्थवी के वाय मंडल से टकरा कर जब रोशनी चांद की सते तक पहुचती है लाल रंग की तरंग दिरिया या वेवलेथ जादा होने से केवल लाल रंग की ही किरने चंद्रमा तक पोस्ती है और चंद्रमा लाल रंग का दिखाई पड़ता है इस गटना को बलड मून या पून चंद्रग्रेन कहा जाता है पूर्ण चंद ग्रेन के दिन चंदमा परत्वी के बहुत करीब होने के वेश से चंदमा कापी बड़ा दिखाई पड़ता है अब जानते हैं बलड मून 2021 काँ काँ दिखाई देगा 2021 का पूर्ण चंद ग्रेन दक्सिन पूर्वी एजिया औस्टेलिया उत्री अमेरिका के अधिकान स्खेतरों जैसे दक्सिन अमेरिका परसान मासागर अटलांटिक हिन मासागर और अंटार्टिका में दिखाई देगा जबकि कुछ सेरों में ये आंसिक रूप से दिखाई देने वाला है अगर भारत की बात करते हैं भारत में ये पैनुबल चंद ग्रेन के रूप में दिखाई देगा आपको बता दे पैनुबल उस चेति को कहा जाता है जब परथवी का बीच वाला हिस्सा और चायां पूरे चांद को कवर करते हैं तब सूजय की कुछ रोसनी को पर्त्वी सीधे चंदमा तक पोचने तक रोकती है। पर्त्वी की चायां के भारी हिस्से के छेतर को पैनुबल कहा जाता है। दिखाई देगा 26 मई के बलड मून के दिन। अब बात करते हैं पूचन्दगेन 26 मई को कितने बजे होने वाला है। नासा के अनुसार इस साल का बलड मून या पूचन्दगेन कुल मिलाकर 3 गंटे 7 मिनट तक रहने वाला है। वैसे आपको बता दे पूचन्दगेन केवल 15 मिनट तक होगा। भारते समय के नुसार अगर बात करें तो दोफैर 2 बचके 17 मिनट से सुरू होकर चन्दगेन साम 4 बचके 41 मिनट तक पूचन्दगेन होगा। लेकिन अगर बात करें कि पूरी तरह से कब समाप्त होगा तो भारते समुनसार 7 बजके 19 मिनट पर पूर चंद गर समाप्त हो जाएगा उमीदे दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक सेर कर देंगे मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जाहिन बंदे मातर हो